मेरे यूट्यूब चैनल शिल्पीज ब्यूटीटिर्स में आपका स्वागत है मैंने नीम के विशय में सिरीज आफ वीडियो बनाई है उनमें से ये एक वीडियो है आज का वीडियो मेरे लिए थोड़ा स्पेशल है क्योंकि मैंने इसमें घर पर आप नैच्रल वेसे किस तरह से आप बना सकते हैं या क्रीम बना सकते हैं बिल्कुल भी नहीं है बहुत इजी है यह यह मैंने एक प्रॉडक्ट मैंने लिया है हिमालया का नीम फेशयल किट है य और मैं सजिस्ट करती हूं और रेकमेंड भी करती हूं आप इसे यूज कीजिए अगर आपके पास आपका ऑईली स्किन है एक प्रॉंस किन है या फिर पिंपल्स है बहुत ही फाइदेमन रहेंगा आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेंगा यह जिनका नॉर्मल कर सकते हैं पर इसके यूज करने का तरीका थोड़ा अलग है वह मैं आगे आपको बताऊंगी पहले चलिए हम लोग देख लेते हैं कि यह क्या है फ्रेंड यह देखिए प्यॉर स्केंड नीम फेशल केक बहुत ही अच्छा है यह मैंने अपने बहुत सारे क्लाइंट को रेकमेंड किया है तीनेजर मेरी क्लाइंट जो है उनको रेकमेंड किया है और इसमें एक बाउन इसे लगाने के लिए क्यों क्योंकि नीम में जो प्यूरिटीज है नीम के जो पॉलिटीज है वो हम सभी लोग जानते हैं नीम मैं रेकमेंड हर एक स्कंटाइब को इसलिए करती हूं कि यह हमारे स्किन को पहले स्वस्त बनाता है हमारे स्किन में अगर कोई इंफेक्शन है तो इसे रैश निकल गया है या फिर कोई हॉर्मोनल प्रॉब्लम है जिसके कारण बहुत तरह का स्किन में पैचेज आ जाते हैं उसे पहले यह सही करता है स्वस्त करता है हेल्दी बनाता है इसके बाद ही दूसरा कुछ अगर हम लोग न्यूट्रीम्स या फिर वाइटिमिन्स या फिर इस तरह का कोई प्रॉडक्ट या फिर घर में बनायावा घरेलू उसके भी हम लोग यूज करते हैं तो वह बहुत जल्दी बहुत अच्छे से वह काम कर जाता है क्योंकि हमारा स्किन तो नीम ने ठीक कर दिया है स्वस्त बना दिया है जिसके कारणी मैं हर एक स्किन टाइब को नीम रेकमेंड करती हूं नीम से बनायावा फेस पैक या क्रीम लगाने को कहती हूं हां तरीका थोड़ा अलग रहता है इससे आप जान लीजिए किस तरह से उसे करना है यह जो फेशिल किट है इसमें हमें इसमें फेस पैक है स्क्रब है और फेश वस है इन तीनों का इसमें दिया हूँ है इसके बार में इससे दिया हूँ है 50-50 ग्राम का स्क्रब और फेस पैक है और 50 ml का फेश वस है चलिए हम लोग देखते हैं, इसे हम लोग कैसे लगाएंगे, मैं आपको बता देती हूँ, साथ में ये मैं आपको बता दे रही हूँ, कि ये बहुत ही affordable prices का है, 180 में आपको ये 3 tube मिल रहे हैं, अगर आप अकेले लगा रहे हैं, तो एक महीने आप बहुत easily इसे लगा सकते हैं वैभार कर सकते हैं, आपको फाइदा ही रहेगा, स्किन के हिसाब से भी फाइदा रहेगा, और आपको इसका अफोर्ड भी पा रहे हैं, 180 कुछ भी नहीं है, तो आप इसे जरूर से जरूर यूज़ कीजिए, इसे मन्त में अगर रेगुलर आप यूज़ करना चाहरे हैं, उसका तरीका मैं आपको बता देती हूँ, फस्ट अपल मैं face wash क्या करता है, यह हमारे skin का impurities को हटाता है, face का जो dirt है, dust है, उसे यह दूर करता है, इवन oily skin वालों का skin को साफ करता है, oil skin से बाहर निकालता है, यह आप रोज, everyday, इसे आपको दू भार यूज़ करना है, मीं face wash यह मैं है आपकी स्किन में आपको इससे लगाना है किसतर से लगाना है मैं बता रहे हो आपको जितना आविश Mais अविशित्त wonderful लीजिये उससे पहले आप छहरे को अच्छे से दोलीजिए फिर सख्रों की सब्सकित बाणी आप हातों में लीजिए लेकर आप circular motion में फिर upwards and outwards strokes आप हलके से दिजिए आप अगर जानना चाहते हैं तो मैंने एक face किस तरह से massage करना है उसका एक video मैंने दिया है link मैं साथ में दे दूँगी बस आपको 2-3 मीनट ही इस scrub से आपको massage करना है इसका plus point क्या है इस scrub का की बहुत ही नर्व रहता है इसका जो granules है बहुत नर्व है जिसके कारण ये आपको आपका जो pimples या एकने है उसे ये हर्ट नहीं करेगा ये अपना काम भी करेगा और आपको pimples and एकने को इससे problem भीने रहेगा अच्छे से आप इस scrub कीजिए दो से तीन मिनट फिर उसके बाद आप ठंडे पानी से बहुत अच्छे से अपने चेहरे को धो लीजिए ये हैं scrub करने का तरीका इसके बाद में आप अब मैं बताती हो आपको की फेस पैक आप कैसे लगाएगा स्क्रब भी आप ट्वाइस अवीक यानि हफते में दो बार आपको स्क्रब को लगाना है अब मैं आपको बताती हो कि फेस पैक कैसे आपको यह करना है ध्यान से सुनिएगा फेस पैक उतना ही लीजिए जितना आपको अविश्यक्ता है यानि कि फेस और नेक आपको श्योड देना है हर कुछ में कर रहे हैं तो आपको साथ में नेक को भी ले लेना है पैक अप जब लगा रहे हैं फेस पैक उसे आप गुलाब जल के साथ आप मिक्स कर लीजिए जितना आपको चाहिए आई एन लिप्स का पोर्षिन को छोड़ कर आप पूरे फेस और नेक पर इसे लगाए 20 मिनट्स पक्क आपको रखना ही है इसे अपने फेस पर उसके बाद आप फेस को आप वेट कर लीजिए अपना भीगा लीजिए फिर अपने हातों से उसी तरह से सर्कुलर मोशन में आप अपने फेस को बहुत अच्छे से मलिए हलके हातों से रब कीजिए उसके बाद ही आप अपने फेस क यानि चेहरे को धो लीजिए क्या गजब का गलो आ जाता है चेहरे पर बहुत ही कांती में और सॉस्ट हो जाता है चेहरा बहुत ही अच्छा फेस पैक यह है नीम का यह तीनों चीज मैंने आपको बता दिया यह तीनों ही क्यों बहुत ही फाइदमंध है बहुत ही अच्छा है कि हिमालिया के प्रोडक्स में क्यों सेट करती हूँ क्योंकि यह मैं बहुत ज्यादा रेगमेंड इसे करती ह intimidating कि मैं कभी भी हिमालिया का कुछ भी में यूज़ की हूँ अपने सेस पर या स्कीन पर तो बहुत अच्छा लाब गिया है कभी मुझे किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं हुआ है इससे हाँ आपको अगर आपके स्किन टाइप अगर सूट नहीं करता है तो आप इसे न यूज़ करें वैसे मैं हर एक क्लाइन को सजेस्ट करती हूं कि हिमालिया का चीज लीजिए और 1930 से यह हमारा हमारे साथ है बहुत ही अच्छा एक कंपनी है अच्छा एक यह ब्रांड है अब मैं आपको बता दो कि इसे आपको क्लीन किस तरह से करना है आप घर पर क्लीन किस तरह से कर कीजिएगा पहले आप फेस वाश कर लीजिए अपना उसके बाद साफ करने के बाद आप स्क्रब उसमें लगाईए लगाने के बाद आप फेस प वाले इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं उनके लिए आपको क्या करना है कि हर एक तीनों चीज के साथ आप जितना ले रहे हैं जितना quantity ले रहे हैं ठीक उसका वन फॉर्थ हनी या पाउडर मिल्क याद रखिए हनी लेना है शेहर या पाउडर मिल्क आपको लेना है भूला देगा और बहुत ही कांती में हो जाएगा आपका स्किन पिंपल से एकने को हटने में इसके दाग धबो को हटने में बहुत ही हेल्प करता है और इसके से ओयल बहुत अच्छे से वह बाहर निकाल देता है इसे आप यूज़ कीजिए जिनके पास समय नहीं है और टी नहीं किया है प्लीज करें और मुझे कमेंट पर जरूर लिख कर बताएं कि आपको ये कैसा लगा इसे यूज़ करने के बाद आपको हैल्प हुआ या नहीं मैं आपके कमेंट्स का इंतजार करूंगी नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग मिलते हैं